हम आपको एक इम्पोर्टेंट अपडेट देने वाले हैं, जो कि आपके गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड है। तो सबसे पहले हम आपके, आपको सरकारी रिजल्ट के ऑफिशियल साइट पर लेके चले आए हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको सरकारी रिजल्ट के ऑफिशियल साइट पर चले आना है, ये देखिए। और इसके बाद फिर यहाँ पे है कौन सा फॉर्म की बात कर रहे थे हम, तो देखिए नेम ऑफ पोस्ट की बात कर रहे थे, तो कौन सा पोस्ट था, देखिए ये रहा आपका post, Chhattisgarh assistant regional transport officer ARTO and CGPSC transport sub inspector TSI exam online form 2022। और इसका देखिए पोस्ट अपडेट कब आया है, आज ही के डेट में चार बज के उनतालीस मिनट पे आया है। सबसे पहले हम आपको सबसे पहले अपडेट दे रहे हैं, तो आपको इस वीडियो पर बने रहिए, बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे कि कोई भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड कोई भी न्यू अपडेट आता है तुरंत आपको सबसे पहले जानकारी मिले। तो देखिए इसमें इंफॉर्मेशन दिया गया आज के डेट में, तो देखते हैं कि क्या-क्या इन्फॉर्मेशन है, कितने पोस्ट हैं, क्या-क्या लेवल हैं, क्या नोटिफिकेशन है इसके बारे में। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम आपको स्टेप बाय स्टेप सब बता रहे हैं। Chhattisgarh public service commission CGPSC Chhattisgarh assistant regional transport, यहाँ पे है transport officer ARTO and transport sub inspector TSI exam 2022 CGP advertisement number 1822 2022 short detail of notification. तो आइए देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स क्या क्या हैं फॉर्म भरने के। तो आपको <clears throat> यहाँ पे देखना है इम्पोर्टेंट डेट्स। तो आपका इम्पोर्टेंट डेट्स जो है ये देखिए, ये रहा आपका इम्पोर्टेंट डेट्स। एप्लीकेशन बिगिन हो रहा है पंद्रह चार दो हज़ार बाईस से और लास्ट डेट क्या है चौदह पाँच दो हज़ार बाईस। और पे एग्ज़ाम लास्ट डेट फ़ीस क्या है करने की, तो चौदह पाँच दो हज़ार बाईस। और करेक्शन लास्ट डेट पंद्रह से उन्नीस मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू। और इसके लिए एग्ज़ाम डेट का जो नोटिफिकेशन वो जल्द अनाउंस किया जाएगा। और एडमिट कार्ड नोटिफिकेशन आने के एडमिट जो एग्ज़ाम डेट अनाउंस होने के जस्ट बाद जस्ट बाद आ जाएगा एडमिट कार्ड, जैसे कि आपका उससे पहले एग्ज़ाम होने से पहले। और एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए एप्लीकेशन फ़ीस जनरल और अदर स्टेट के लिए चार सौ रुपये है और S C S T O B C candidate के लिए तीन सौ रुपये है। और इसको आप कैसे पे कर सकते हैं, तो pay the exam fee through cash at kiosk or pay debit card, credit card, net banking और एनी मोड। और इसका देख लीजिए एज लिमिट की बात करते हैं, तो मिनिमम एज इसमें ट्वेंटी फाइव ईयर होना चाहिए और मैक्सिमम एज जो है आपका थर्टी ईयर्स होना चाहिए अदर स्टेट के लिए। और अदर स्टेट मतलब छत्तीसगढ़ के बच्चों के लिए जो है मिनिमम एज ट्वेंटी फाइव और maximum age thirty years other state के लिए। और मैक्सिमम एज जो वहाँ के बच्चे हैं उनका थर्टी फाइव ईयर्स का छत्तीसगढ़ डोमिसाइल के। Age relaxation extra per age C G P S C A R T T S I extra rules इसके बारे में। और आगे के डिटेल, पोस्ट डिटेल देख लेते हैं। तो टोटल वैकेंसी कितनी है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो जो टोटल आपकी वैकेंसी है ये रहा आपकी वैकेंसी ट्वेंटी पोस्ट है। और आपके बाद पोस्ट नेम देख लेते हैं सारा। तो पोस्ट नेम में assistant regional transport officer A R T O, transport sub inspector T S I technical में है। और a assistant regional transport officer का जो टोटल पोस्ट है टू है। और इसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट क्या है, तो engineering degree in mechanical और automobile engineering with valid driving licence. और इसमें देखिए हाइट की बात की जा रही है फिजिकल, तो मेल के लिए 65 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए 158 सेंटीमीटर। चेस्ट होना चाहिए एट eighty one point five zero से 86.50 सेंटीमीटर। और मोर डिटेल के लिए आप नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। तो अभी नोटिफिकेशन हम डाउनलोड करके आपको सारा डिटेल में दिखाते हैं। और ट्रांसपोर्ट सब इंस्पेक्टर के लिए TSI के लिए 18 टोटल पोस्ट है। और इसके लिए रिक्वायरमेंट क्या है, इंजीनियरिंग डिग्री या diploma in mechanical automobile engineering with valid driving licence. इसमें हाइट भी वही है one sixty five centimetre, female के लिए one fifty two centimetre, chest male के लिए eighty one point five zero to eighty six point five zero, दोनों का सेम है। और इसके बाद आ जाते हैं आपका ये हो गया। और फॉर्म भरने का डेट कब से कब तक है, तो अभी आपको बता दिए थे ऊपर, एक बार हम फिर आपको रिपीट करके दिखा देते हैं। देखिए फिफ्टीन अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है और पंद्रह मई तक चलेगा फॉर्म। तो आपको इसमें क्या-क्या चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, उसके लिए देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसके भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, kindly check the collect of all document, hand writing, eligibility ID proof, address detail, basic detail, kindly read scan document related to document form, photo, sign, signature, thumb impression, ये सब जो लगेगा इसमें दिया है कि इसको आप अपने पास पहले से रख लीजिए। और जिसका फॉर्म भरने का लिंक जो एक्टिवेट होगा वो पंद्रह तारीख से होगा। आपको बता दिए कि पंद्रह तारीख से फॉर्म आर फिलअप होगा तो पंद्रह तारीख से इसका होगा। तो आइए आपको हम नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पूरा क्लियर दिखा देते हैं। तो हम आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड हो रहा है, जैसे ही नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाता है हम आपको पूरा डिटेल से एक्सप्लेन करते हैं। तो आप चैनल पे लास्ट तक बने रहिए, बिना स्किप किए वीडियो को देखिए अपने। और गाइज़ आप चैनल, चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें वीडियो के लिंक को, और हमारे चैनल पे बने रहें पर डे, और चैनल को लास्ट तक देखिए। तो देखिए गाइस ये वीडियो हो गया डाउनलोड, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग का वीडियो डाउनलोड हो चुका है। तो ये देखिए यहाँ पे इसका नोटिफिकेशन है, विज्ञापन डेट दिया है, प्रकाशन की तिथि तेरह चार दो हज़ार बाईस को आया है। आवेदन करने की तिथि जो है आपका पंद्रह चार दो हज़ार बाईस के मध्याह्न से बारह बजे से चौदह पाँच दो हज़ार बाईस की रात्रि ग्यारह उनसठ तक है।
और इसके डिटेल के बारे में देख लेते हैं। तो देखिए इसमें सारा हिंदी में दिया हुआ है, इसमें सारा डिटेल दिया हुआ है व्यक्ति के बारे में। आप इसको अच्छे से पूरा डिटेल से पढ़ सकते हैं। हम आपको आ, इस आप इस ऑफिशियल साइट पे जाके डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। हम आपको यहाँ पे सारा डिटेल में बता भी देते हैं कि महत्वपूर्ण पदों की संख्या परिवर्तित हो सकती है। इसमें दिया गया देखिए यहाँ पे कि पदों की संख्या जो है परिवर्तित हो सकती है। यह यह विज्ञापन संबंधी विभाग के मांग पत्र के अनुरूप प्रकाशित किया जा रहा है। उपरोक्त विज्ञप्तियों के प्रकाशन के लिए किए जाने वाले चयन माननीय उच्च न्यायालय बिलासपुर में दायर याचिकाओं इतना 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 के निर्णय अनुसार विज्ञप्ति गतों की गतवार रिक्तियाँ आरक्षण, ये सब आरक्षण भी इसमें दिया जाएगा जितना जो भी होगा। और दिया इसमें अभ्यर्थी आवेदन करने से पूर्व सारा डिटेल अपना पढ़ लें। तो आप इसमें सारा डिटेल हम भी वही बता रहे हैं कि सारा डिटेल पढ़ने के बाद ही आप फॉर्म भरें। इसमें देखिए सारा महत्वपूर्ण नोट, अनिवार्य अर्हताएँ, इस कितना पे स्केल होगा, सब चीज़ के बारे में दिया गया है। तब इसको आप डिटेल से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। लेवल नाइन होगा इसमें पे स्केल, अड़तीस हज़ार सौ रुपये से एक लाख बीस हज़ार चार सौ रुपये मिलेगा आपको। अनिवार्य अर्हताएँ भी देख लीजिए, यहाँ पे दिया हुआ है अनिवार्य अर्हता क्या क्या होनी चाहिए आपकी क्वालिफिकेशन। तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग, मोटरसाइकिल, भारी मोटरयान, भारी यात्रा मोटरयान चालन हेतु प्राधिकृत वाले करने वाले ड्राइविंग लाइसेंस, ये सब होना चाहिए आपको। शारीरिक वाला ये सब बता ही दिए थे हम आपको। और ये सब सारा डिटेल दिया हुआ है, रिलैक्सेशन और सब चीज़ें, और ये सब टिप्स दिए हुए हैं, कैसे फॉर्म भरा जाता है, कैसे क्या करना चाहिए, कब फॉर्म को कैसे भरना चाहिए, कहाँ पे करेक्शन करना चाहिए, सारा इसमें दिया हुआ है। ऑनलाइन आवेदन हेतु शुल्क कितना होना चाहिए वो भी आपको बता दिए कि आपका जनरल ओबीसी के लिए तीन चार सौ रुपये है, एस सी एस टी के लिए तीन सौ रुपये है। और देखिए इसका पेपर का जो वो बता देते हैं पेपर कैसे होगा, क्या पैटर्न, दो चरणों में होगी पेपर, प्रथम चरण परीक्षा, द्वितीय चरण साक्षात्कार। तो परीक्षा जो होगी तीन सौ अंक का होगा, तीन सौ नंबर का, साक्षात्कार तीस नंबर का, टोटल तीन सौ तीस नंबर का होगा। जो परीक्षा होगा वो वस्तुनिष्ठ प्रकार मतलब एमसीक्यू फॉर्म का होगा, डेढ़ सौ एमसीक्यू रहेंगे, तीन घंटे का होगा, तीन सौ अंक का होगा, जिसमें भाग एक में छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, जनरल नॉलेज ऑफ छत्तीसगढ़, और भाग दो में मैकेनिकल ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के सौ क्वेश्चन, उसका दो सौ अंक। और इसके बाद थर्ड ऑप्शन दिया है कि परीक्षा के वस्तुनिष्ठ बहु विकल्पी होंगे, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, चार ऑप्शन रहेंगे, उसमें से कोई एक सही रहेगा। और उसके बाद उसमें जो होगा ऋणात्मक वन बाई थर्ड आपको निगेटिव मार्किंग भी दिया जाएगा, निगेटिव मार्किंग भी रहेगा, तो आप ध्यान से देख के करिएगा प्रश्न को उत्तर करिएगा सब। और उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे न्यूनतम अर्हता दिया है कि कम से कम थर्टी थ्री परसेंट आपको अर्जित करना पड़ेगा पास होने के लिए जनरल के लिए। और एस सी एस टी के लिए ये सब देखिए ट्वेंटी थ्री परसेंट, ये सब आपके पास इतना क्वालिफाइंग मार्क्स है ये।
और उसके बाद देखिए उसका डिटेल सिलेबस भी दिया हुआ है, आप ऑफिशियल साइट पे जाके उसको सिलेबस भी डाउनलोड कर लीजिएगा। छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान ये दिया है, फिर general knowledge of Chhattisgarh, English English Hindi दोनों में दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ का प्राथमिक ढांचा, ये सब हिस्ट्री ऑफ जॉग। और फिर इसके बाद पार्ट टू जो है आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का है सब्जेक्ट, ये सब इसको भी आप देख लीजिएगा, ये सब पूरा आपका सब्जेक्ट है। फिर उसके बाद ऑनलाइन आवेदन करने के निर्देश दिया गया है यहाँ पे सारा, उसको भी अच्छे से रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप फॉर्म भरिएगा। और आप वीडियो को लास्ट तक बिना देखे फॉर्म मत भरिएगा, हम आपको सारा स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे सारा प्रोसीजर दिखा दिए हैं। और जैसे ही फॉर्म फॉर्म भरना स्टार्ट होता है, हम आपको फॉर्म भरने का तरीका भी बता देंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ चैनल के लिंक को शेयर कर दीजिए, ताकि आप चैनल को सभी लोग बने रहें और वीडियो को हमारे देखते रहिए। और जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। Thank you.